हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम चने का निमोना बनाएंगे, तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये ढाई सौ ग्राम से ज़्यादा थोड़ा चना होगा, हरा वाला है ये, थोड़ा कुछ पके भी हैं, हल्के हल्के मिक्स है। मैं धुल लिया है इसको छील करके और दो मीडियम आलू लिया है और इसको मैं धुल के लिया है छील करके, तो देख लीजिए आप। और फिर अब चलिए और क्या डालेंगे इसमें हम दिखाते हैं। मैं तीन पेड़ है लहसुन है हरा वाला, आपके पास नहीं है तो आप सिर्फ सूखा वाला ही डालें। और मिर्च अपने हिसाब से नहीं, और धनिया है ये, तो धनिया थोड़ा मैंने ज़्यादा लिया हुआ आप देख सकते हैं। और ये लहसुन आधा इंच अदरक है ये, और लहसुन मिर्च है। तो लहसुन ये सूखा वाला छः से सात कलियाँ होंगी, छोटी छोटी है बिल्कुल। और मिर्च अपने अनुसार लें और इन सबको पीस लें अच्छे से। तो चलिए अब हम तेल गरम करते हैं कढ़ाई में। मैंने सरसों का तेल डाला है, आप जो खाते हैं आप वो डालिएगा। और हमने इसमें बड़ी डाल दी, हमने पाँच बड़ी डाला। अगर आपको बड़ी की रेसिपी चाहिए तो आप हमें कमेंट करिएगा। दोस्तों अगर बड़ी हो तो ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है निमोना में। आप अपना पेस्ट डाल देंगे और थोड़ा सा धुल के हम और डाल देंगे। मैं कटोरे में लगा हुआ है जो, तो इसमें थोड़ा सा हम मसाला डाल देंगे, बिल्कुल आधा चम्मच से भी कम है ये गरम मसाला। अब इसको हम ढक देंगे क्योंकि छींटे आते हैं, ढक के इसको पकाएंगे जब तक ऑयल ऊपर ना दिखने लगे। तो देखिए दो से तीन मिनट हुए हैं मुझे धीमी आंच पे रखे हुए इसको। अब इसमें हम अपना पेस्ट जो चना था हमारा उसको हम इसमें अब डाल देंगे। तो चना और मसाले को हमें अलग-अलग पीसना है, तो इस चीज़ का ध्यान दें कि साथ में नहीं पीसना है। अब इसको हम धीमी आंच पे तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर नहीं चेंज हो जाता और ये कढ़ाई में बिल्कुल छोड़ने नहीं लगता और सोनापन आने लगता है, इसे महक आने लगती है। तो देखिए ये कढ़ाई को छोड़ दिया है। ऐसे धीमी आंच पे भूनना है, तो थोड़ा धैर्य के साथ भूनें क्योंकि ये सब में समय लगता है। तो निमोना तभी टेस्टी बनता है दोस्तों, आप जब इसको अच्छे से भूनेंगे, इसमें सोनापन आना चाहिए भूनने पे। तो, तो चलिए हम आलू अब डाल देते हैं। देखिए इतना मोटा मैंने आलू काटा है, निमोने में थोड़ा मोटे आलू ही अच्छे लगते हैं, तो मैंने आलू थोड़ा ज़्यादा डाला है क्योंकि मेरे हस्बैंड को आलू ज़्यादा पसंद है निमोने में। तो आप अपने हिसाब से डालें, बाकी कम भी डाल सकते हैं और ज़्यादा भी डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसको भी दो मिनट भून लेंगे धीमी आंच पे ही, गैस को हमें तेज़ नहीं करना है अभी, इस चीज़ का भी ध्यान दें। और जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें दोस्तों। और मसाले को भी ध्यान से बता देती हूँ एक बार फिर से आपको, लहसुन धनिया मिर्च अदरक अलग पीसना है और चने को अलग पीसना है। तो हमारा ये देखिए भुन चुका है, लगभग कढ़ाई छोड़ने लगा है। कढ़ाई तो हमारा पहले जब हमने चने को भूंजा था के लिए तब भी और छोड़ दिया था अच्छे से, और अब जब हमने इसको भून लिया है तब भी ये अच्छे से हो चुका है। इसमें हम पानी डाल देंगे, तो पानी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से डालें। और दोस्तों एक चीज़ मैं बता देती हूँ आपको, इसमें जो है अभी तो ये बिल्कुल अलग-अलग दिख रहा है।
लेकिन इसमें जैसे ही उबाल आएगा बिल्कुल ये गाढ़ा हो जाएगा। तो पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालें अगर आपको चावल के साथ खानी है तो, और नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें। तो इस चीज़ का ध्यान दें दोस्तों, ये गाढ़ा हो जाता है बाद में, इसलिए मैं आपको बता दे रही हूँ कि बाद में आप लोग ना बोलें। तो चलिए इसको ढक के रख दे रहे हैं दस मिनट में, ये दस मिनट बिल्कुल पक जाएगा और गैस को मीडियम फ्लेम पे रखना है। तो देखिए हमारा बनकर रेडी है। तो दोस्तों निमोना जब भी बनाइए लोहे की कढ़ाई में बनाइए, कोई भी सब्ज़ी आप लोहे की कढ़ाई में अगर पसंद करते हैं ज़रूर बनाइएगा मेरी तरह, और बहुत टेस्टी बनता है और हमारे लिए फ़ायदेमंद भी होता है। सबसे बड़ी बात जानते हैं दोस्तों इसमें क्या है कि मसाले भी ज़्यादा नहीं डलते हैं और टेस्टी भी बहुत बनता है। तो प्लीज़ बनाइएगा और कमेंट करिएगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, जो आप लोग चैनल छोड़ के जा रहे हैं प्लीज़ मत जाइए, कुछ दिनों की बात और है। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.